नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका। मैं आपका दोस्त दिनेश निम्बावत। क्या हो रहा है दिन भर आपने देखा होगा, कई दिनों से चल रहा विवाद रूस और यूक्रेन। रूस ने यूक्रेन पर हमला कर दिया, ये खबरें हमने दिन भर देखी। अब जानते हैं कि इस विवाद का कारण क्या है, क्यों ये स्थिति बनी। एशिया नेट न्यूज़ हिंदी की इस रिपोर्ट के अनुसार देखें तो 20 सबसे बड़े कारण जिसने रसिया यूक्रेन के बीच करा दिया महाभारत, आसान शब्दों में देखेंगे। विवाद की 360 डिग्री वजह देखते हैं क्या है। देखिए बात करते हैं इंटरनेशनल डेस्क यानी कि बात करें रूस यूक्रेन विवाद की असली वजह की पड़ताल करें तो रूस और यूक्रेन के बीच जंग जारी है, मौत की संख्या पता नहीं चल पा रही। बताया जा रहा है कि कई सौ लोग घायल हैं, हज़ारों लोगों को बेघर होना पड़ रहा है, कई देशों के नागरिक भी यहाँ फंसे हुए हैं। इस युद्ध की वजह से यूरोप में विश्व युद्ध जैसे हालात पैदा हो गए। इस समय पूरी दुनिया की नज़रें इन दोनों देशों पर टिकी हुई है। लेकिन क्या आप जानते हैं कि सोवियत संघ के ज़माने से एक दूसरे के घनिष्ठ मित्र रहे इन दोनों देशों में आखिर विवाद कैसे हो गया? एशिया नेट न्यूज़ हिंदी ने विदेश विदेश मामलों के जानकार अभिषेक खरे से रूस और यूक्रेन के बीच हुए विवाद को बहुत बारीकी से समझने की कोशिश की। एक्सपर्ट ने 20 आसान बिंदुओं के माध्यम से इस पूरे विवाद की असली वजह को समझाया। अब देखते हैं विवाद क्या है, क्या है यूक्रेन का इतिहास देखें तो 1991 तक यूक्रेन पूर्ववर्ती सोवियत संघ यानी यूएसएसआर का हिस्सा था। 1991 तक क्या था, जो यूक्रेन जो है ये पूर्ववर्ती सोवियत संघ यूएसएसआर का क्या था, हिस्सा था। यूक्रेन की सीमा पश्चिम में यूरोप, पश्चिम के अंदर यूरोप और पूर्व में रूस से जुड़ी हुई है। पश्चिम में किससे जुड़ी हुई है, यूरोप से, और पूर्व में किससे जुड़ी हुई है, रूस से जुड़ी हुई है। ठीक है, अब रूस यूक्रेन विवाद की सबसे बड़ी वजह क्या देखें। वैसे तो रूस और यूक्रेन के बीच विवाद की कई सारी वजह हैं, लेकिन इसमें सबसे बड़ी वजह नॉर्थ अटलांटिक ट्रीटी ऑर्गेनाइजेशन यानी नाटो पूछा जा सकता है। ये बड़ा चर्चा में शब्द है NATO. North Atlantic Treaty Organization NATO को माना जाता है, जिसकी वजह से एक युद्ध शुरू हुआ है। 1949 में तत्कालीन सोवियत संघ से निपटने के लिए अमेरिका ने नाटो उत्तर अटलांटिक संधि संगठन का गठन किया था। 1949 में, ध्यान रखिएगा, इस संगठन को रूस को काउंटर करने के लिए बनाया गया था।
अमेरिका और ब्रिटेन समेत दुनिया के 30 देश नाटो के सदस्य हैं। नाटो के कितने सदस्य हैं ये भी इम्पोर्टेंट यहाँ बन जाता है। अमेरिका और ब्रिटेन के समेत बात करें तो दुनिया के 30 देश हैं इसके सदस्य। यदि कोई देश नाटो देश पर हमला करता है तो वो हमला पूरे नाटो देश पर माना जाएगा, जिसका मुकाबला सभी नाटो सदस्य एकजुट होकर उसका मुकाबला करते हैं ना। यूक्रेन भी नाटो में शामिल होना चाहता है, लेकिन ये बात रूस को रास नहीं आ रही है। इसी वजह से विवाद जारी है। रूस का मानना है कि अगर यूक्रेन नाटो में शामिल हुआ तो उसके सैनिक रूस यूक्रेन की सीमा पर डेरा जमा लेंगे। इस वजह से रूस को लगता है कि नाटो जैसा या जैसे संगठन के सैनिक अगर सीमा पर आ जाते हैं तो उसके लिए समस्या हो सकती। रूस चाहता है कि नाटो आपका अपना विस्तार ना करें। राष्ट्रपति पुतिन इसी मांग को लेकर यूक्रेन और पश्चिमी देशों पर दबाव डाल रहे थे। नाटो में 30 लाख से अधिक सैनिक हैं, जबकि रूस के पास सिर्फ 12 लाख सैनिक हैं, जिसकी वजह से रूस को खतरा महसूस होता है। इस वजह से रूस किसी भी कीमत पर यूक्रेन को इसका सदस्य नहीं बनना देना चाहता। रूस चाहता है कि नाटो उसे लिखित में आश्वासन दे कि वे कि वो यूक्रेन को नाटो में कभी शामिल नहीं करेंगे। इसके अलावा रूस का कहना है कि नाटो उन देशों को शामिल न करे जो देश यूरोपीय संघ से अलग हुए हैं। नाटो इसे लिखित रूप में दे। क्रीमिया विवाद 2014 की बात करें तो रूस ने 2014 में यूक्रेन का शहर क्रीमिया पर कब्जा कर लिया था। दरअसल क्रीमिया में एक बंदरगाह है जो रूस के लिए सामरिक रूप से महत्वपूर्ण है। ये एक ऐसा पोर्ट है जो रशिया को बारह मासीय समुद्र से कनेक्टिविटी देता है। एक विवाद की वजह यह भी है कि क्रीमिया में ज़्यादातर लोग रशियन बोलने वाले जो रूस से अधिक लगाव रखते हैं। इस वजह से यूक्रेन डरा हुआ है कि रशिया उसके और भी क्षेत्र पर कब्जा कर सकता है, इसलिए वो नाटो में शामिल होना चाहता है। रूस और यूरोप गैस पाइपलाइन विवाद भी एक वजह है। दरअसल रूस इस पाइपलाइन के जरिए गैस को यूरोप तक भेजता है। ये पाइपलाइन यूक्रेन से होकर जाती थी। रूस को उन्हें ट्रांजिट शुल्क देना पड़ता है। रूस हर साल करीब तीस तैंतीस बिलियन डॉलर बिलियन डॉलर का भुगतान यूक्रेन को कर रहा है। ये राशि यूक्रेन के कुल बजट की चार फीसदी थी। रूस को इस कारण बहुत महंगा, यानी कि दस billion dollar North Nord Stream two gas pipeline की शुरुआत करना पड़ा। इसके जरिए रूस ने समुद्र में पाइपलाइन डालकर यूरोप को गैस पहुंचाई। ऐसे में रूस को लगता है कि अगर वे यूक्रेन के कुछ क्षेत्र पर कब्जा करते हैं तो उन्हें गैस पाइपलाइन भेजना आसान होगा। रूस और यूक्रेन के बीच तनाव नवंबर 2013 में शुरू हुआ, जब यूक्रेन के तत्कालीन राष्ट्रपति विक्टर यानुकोविच का कीव में विरोध शुरू हुआ, जबकि उन्हें रूस का समर्थन था। यानुकोविच को अमेरिका ब्रिटेन समर्थित प्रदर्शनकारियों के विरोध के कारण फरवरी 2024 में दे 2014 में, है ना 2014 में देश छोड़कर भागना पड़ा। इससे खफा होकर रूस ने दक्षिण यूक्रेन के क्रीमिया पर कब्जा कर लिया। इसके बाद वहां के अलगाववादियों का समर्थन दिया। इन अलगाववादियों ने पूरे यूक्रेन के बड़े हिस्से पर कब्जा कर लिया है। फिर 2014 के बाद से रूस समर्थक अलगाववादियों और यूक्रेन की सेना के बीच डोनबास प्रांत में संघर्ष चल रहा था। इससे पहले जब 1991 में यूक्रेन सोवियत संघ से अलग हुआ था, तब भी कई बार क्रीमिया को लेकर दोनों देशों के बीच टकराव हुआ था। आखिरकार रूस ने अमेरिका व अन्य देशों की पाबंदियों की परवाह किए बगैर 24 फरवरी 2022 को जो है यूक्रेन पर हमला बोल दिया ना, कल ही। अब यदि नाटो ने रूस पर जवाबी कार्रवाई की और यूरोप के अन्य देश इस जंग में कूदे तो तीसरे विश्व युद्ध का खतरा बढ़ सकता। तो ये थी वजह किस कारण से यूक्रेन और रूस का विवाद चल रहा है और रूस ने जो है धावा बोल दिया, हमला बोल दिया यूक्रेन के ऊपर। इस संदर्भ में आप क्या राय रखते हैं? अपना पक्ष, अपनी राय, अपने विचार आप रख सकते हैं कमेंट बॉक्स में। नमस्कार।